नमस्कार, भारत के पहले मोबाइल न्यूज चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं अनामिका। इस खास न्यूज बुलेटिन में खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। गुजरात सरकार को हाई कोर्ट से झटका, मेडिकल में एनआरआई कोटा रद्द करने का आदेश खारिज, सात सेल्फ फाइनेंस कॉलेज ने दी थी सरकार के फैसले को चुनौती। बिहार विधानसभा में जीएसटी विधेयक पास, विधानमंडल के एक दिवसीय विशेष सत्र में ध्वनिमत से पारित। सीएम नीतीश ने पहले ही किया था जीएसटी का समर्थन। राजनाथ की बेइज्जती के बाद जेटली नहीं जाएंगे पाक, सार्क बैठक में नहीं होंगे शामिल। रक्षा मंत्री पर्रिकर की खरी खरी, कहा पाकिस्तान जाना नर्क जैसा। कश्मीर में सुरक्षा बलों की फायरिंग में दो दिनों में सात की मौत, अब तक पैंसठ मरे, लगातार उनतालीसवें दिन भी कर्फ्यू जारी। राजनाथ ने दिल्ली में की बैठक। और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को पीएम मोदी ने किया बर्थडे विश, सोशल मीडिया पर लगा बधाइयों का तांता। क्रिकेट के दिग्गजों और फिल्म सितारों ने भी दी बधाई। गुजरात की हाल ही बनी विजय रूपाणी सरकार को हाईकोर्ट ने मंगलवार को झटका दिया है। आर्थिक तौर पर आरक्षण को गैर संवैधानिक बताने के बाद अब गुजरात हाईकोर्ट ने मेडिकल और पैरामेडिकल कॉलेज में एनआरआई कोटा रद्द करने के राज्य सरकार के फैसले को खारिज कर दिया है। गुजरात सरकार ने प्रवासी भारतीय और स्पॉन्सर्ड एनआरआई के लिए एनआरआई कोटे के तहत मिलने वाले दाखिले के आरक्षण को रद्द कर दिया था। सरकार के इस फैसले को सात सेल्फ फाइनेंस कॉलेज ने हाईकोर्ट में चैलेंज किया था। सुनवाई के बाद कोर्ट ने मंगलवार को अपना फैसला सुनाते हुए राज्य सरकार के फैसले को खारिज कर दिया। बिहार विधानसभा में मंगलवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा जीएसटी संबंधी विधेयक के फायदे और अपने रुख को रेखांकित किए जाने के बाद सदन ने इसे ध्वनि मत से पारित कर दिया। हाल में संपन्न मानसून सत्र के बाद इस विधेयक के समर्थन के लिए बिहार विधानमंडल के आज बुलाए गए एक दिवसीय सत्र के दौरान बिहार विधानसभा में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि विधेयक के अध्ययन और विशेषज्ञों की राय लेने पर हमें लगा कि इसका समर्थन किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि जीएसटी के काम में बिहार का योगदान शुरू से रहा है। नीतीश, जो कि जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी है, ने कहा कि उनकी पार्टी शुरू से ही जीएसटी विधेयक के पक्ष में थी और इस बारे में हाल में ही केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली से मुलाकात के दौरान उन्हें अवगत करा दिया गया था। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में एक पटरी पर दो ट्रेनें आमने सामने आने से हड़कंप मच गया। सही समय पर ट्रेन के ड्राइवर की नजर सामने वाली ट्रेन पर पड़ गई और उसने ब्रेक लगा दिया, जिससे ट्रेन रुक गई। मामले की जांच के आदेश दे दिए गए हैं।
दोनों ट्रेन आमने सामने देखकर यात्रियों की साँसें अटक गई थी। ये घटना 15 अगस्त की है। शाम को राजधानी की दिलकुशा गार्डन क्रॉसिंग पर चार दो नौ चार लखनऊ प्रतापगढ़ पैसेंजर ट्रेन और पाँच चार तीन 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 लखनऊ बालामऊ पैसेंजर उत्तर दक्षिण लाइन से गुजर रही थी। इसी दौरान दोनों को क्रॉसिंग के पास सिग्नल मिलना था, लेकिन बताया जा रहा है कि सिग्नल पॉइंट अचानक फेल हो गया। सिग्नल फेल होने के चलते दोनों ट्रेनें आमने सामने आ गई, लेकिन ड्राइवर ने समझदारी दिखाते हुए इमरजेंसी ब्रेक लगा दिया, जिसके चलते ट्रेन रुक गई और हादसा होने से बच गया। डीआरएम ए के लोहाटी ने मामले की जांच के आदेश दे दिए हैं। गूगल मैप्स में अब बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है। उसने पीओके और चीन के कब्जे वाले इलाके को भारत का हिस्सा मान लिया है और सही नक्शा दिखा रहा है। हालाँकि अंतर्राष्ट्रीय वर्जन में अभी भी वह विवादित मैप ही दिखा रहा है। आपको बता दें कि कुछ वक्त पहले ही भारतीय सरकार ने घोषणा की थी कि भारत का गलत नक्शा दिखाए जाने पर 100 करोड़ जुर्माना लगाया जाएगा। साथ ही भारतवासी भी लगातार गूगल द्वारा गलत मैप दिखाए जाने से खफा थे और आपत्ति जता रहे थे। पहले गूगल भारतीय वर्जन में भी डॉटेड लाइन दिखाता था जो एलओसी को दर्शाती थी, लेकिन अब भारत का पूरा और सही नक्शा दिखाया जा रहा है। पाकिस्तान को लेकर अब भारत की नीति टालने नहीं बल्कि टकराने की दिखने लगी है। सोमवार को लाल किले से पीएम नरेंद्र मोदी के पाक को कोसने के बाद अब ये खबर सामने आई है कि पाकिस्तान में आयोजित सार्क वित्त मंत्रियों की बैठक में अरुण जेटली हिस्सा नहीं लेंगे। भारत पाक द्विपक्षीय संबंधों में मौजूदा अशांत माहौल के बीच ये बैठक 25 और 26 अगस्त को इस्लामाबाद में होनी है। इस बीच पाकिस्तानी वित्त मंत्रालय ने कहा, पाकिस्तान अच्छे मेजबान की भूमिका अदा करेगा और पूरे माहौल को सकारात्मक बनाए रखने का प्रयास करेगा। गौरतलब है कि इसी महीने सार्क के गृह मंत्रियों की बैठक में माहौल उस वक्त तनावपूर्ण हो गया था जब राजनाथ सिंह और पाकिस्तानी गृह मंत्री चौधरी निसार अली खान के बीच तल्ख बयानबाजी हुई थी। जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में नौहट्टा चौक पर सोमवार को हुए हमले में शहीद हुए सीआरपीएफ के कमांडेंट प्रमोद कुमार को उनके गृह नगर जामताड़ा में अंतिम विदाई दी गई। शहीद कमांडेंट प्रमोद को गार्ड ऑफ ऑनर दी गई। इस मौके पर उमरे जनसैलाब ने नम आँखों से कश्मीर में शहीद हुए कमांडेंट को अंतिम विदाई दी। प्रमोद कुमार को अंतिम श्रद्धांजलि देने के लिए झारखंड के जामताड़ा में सुबह से ही लोग जुट गए थे। शहीद सीआरपीएफ कमांडेंट को उनकी छह साल की बेटी ने अपना अंतिम सलाम किया। गौरतलब है कि श्रीनगर के नौहटा में 15 अगस्त को हुए इस आतंकी हमले में आठ जवानों के अलावा एक पुलिसकर्मी भी घायल हो गया था, जबकि दो आतंकी ढेर हो गए थे। उत्तर प्रदेश में अगले साल विधानसभा के चुनाव है। सभी पार्टियाँ सत्ता पर कब्जे के लिए जोर आजमाइश में लगी है, लेकिन सत्ताधारी समाजवादी पार्टी के भीतर चाचा भतीजे की आपसी कला खुलकर सत्ता पर आ गई है और अब चाचा शिवपाल सफाई देते फिर रहे हैं। परिवार के इस झगड़े में नया मोड़ तब आया जब सूबे के सीएम और भतीजे अखिलेश यादव से झगड़े की खबरों के बीच चाचा शिवपाल यादव ने भतीजा अखिलेश की तारीफ की और कहा कि वह सीएम से नाराज नहीं है। बाहुबली मुख्तार अंसारी की पार्टी कौमी एकता दल के समाजवादी पार्टी में विलय के सवाल पर अखिलेश और शिवपाल का झगड़ा सामने आया था और अब शिवपाल यादव ने कहा है कि कौमी एकता दल के विलय पर आखिरी फैसला नेताजी यानी मुलायम सिंह यादव करेंगे। दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के मुखिया अरविंद केजरीवाल को ट्विटर पर बधाई देने वालों का तांता लगा हुआ है। देश के बड़े बड़े नेताओं से लेकर क्रिकेटर और गायक अरविंद केजरीवाल को ट्विटर पर शुभकामनाएं दे रहे हैं। सोशल मीडिया से मजबूत माने जाने वाले आम आदमी पार्टी ने ट्विटर पर बधाई संदेश की नदियां बहा दी है, जिसके चलते अरविंद केजरीवाल का जन्मदिन ट्विटर पर ट्रेंड भी कर रहा है। फिलहाल सोशल मीडिया में इस बात को लेकर चर्चा जोरों पर है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को जन्मदिन की बधाई दी। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने लंबे जीवन और अच्छे स्वास्थ्य की कामना करते हुए अरविंद केजरीवाल को ट्विटर पर बधाई दी। दिल्ली से मुंबई तक क्रिकेट के दिग्गजों से लेकर फिल्मी दुनिया के सितारों तक सभी ने मफलर मैन को सोशल मीडिया पर जन्मदिन की बधाई दी। देश के सबसे अमीर मंदिर यानी केरल के पद्मनाभ स्वामी मंदिर से एक सौ छियासी करोड़ के सोने के बर्तन गायब है। इसका कोई हिसाब नहीं मिल रहा है। ये खुलासा किया है पूर्व नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक विनोद राय ने। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर मंदिर का ऑडिट किया था। कैग विनोद राय ने सुप्रीम कोर्ट को सौंपी हजार पेज की रिपोर्ट में लिखा है कि मंदिर में एक हजार एक सौ छियासठ सोने के बर्तन होने चाहिए, लेकिन वर्तमान में सिर्फ तीन सौ सत्तानवे ही सोने के बर्तन मौजूद है, यानी सात सौ उनहत्तर सोने के बर्तन गायब हो गए हैं। उन्होंने कहा है कि इस मामले की विस्तृत जांच की जानी चाहिए। रिपोर्ट में कहा गया है कि मंदिर में मौजूद हर सामग्री जैसे बर्तनों और पात्रों के लिए सीरियल नंबर दिए गए हैं। गौरतलब हो कि पद्मनाभ स्वामी मंदिर में मौजूद सोना, चांदी और हीरो की कीमत एक लाख करोड़ रुपए बताई गई है। इस न्यूज बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए मेट्रो टीवी से। नमस्कार।